हेलो एवरीवन, तो बात करने वाले हैं आज यार अपन किसकी, न्यूटन के गति के नियम की। इससे पहले अपन ने कौन सा चैप्टर पढ़ा था? वृत्तीय गति पढ़ा था। अरे क्या पढ़ा था? वृत्तीय गति। वृत्तीय गति में बहुत सारे कंसेप्ट अपन ने सीखे हैं। अब आपको लग रहा होगा कि सर वृत्तीय गति में आपने ऊर्ध्वाधर तल में वृत्तीय गति नहीं पढ़ाया, ऊर्ध्वाधर तल में वृत्तीय गति नहीं पढ़ाया, सर आपने साइकिल का घूमना नहीं पढ़ाया, सर आपने बंकित सड़क में कार का घूमना नहीं पढ़ाया, बैंकिंग ऑफ रोड में। मैंने कहा सब पढ़ाएंगे, पर कौन सा टॉपिक कहां पढ़ाया जाएगा उस बात का मैं आपको एहसास कराता हूं। आपको वृत्तीय गति के अंदर मैंने तनाव बल लिखना सिखा दिया था ऊर्ध्वाधर तल में। अगर आपको ऊर्ध्वाधर तल में वृत्तीय गति सीखनी है तो फिर आपको ऊर्जा संरक्षण लगाना आना चाहिए। तो ऊर्जा संरक्षण कहां सीखेंगे सर? कार्य ऊर्जा शक्ति में। तो ऊर्ध्वाधर तल में वृत्तीय गति कहां पढ़ाया जाता है? कार्य ऊर्जा शक्ति में पढ़ाया जाता है। और फिर सर वो साइकिल का घूमना, मौत का कुआं, बैंकिंग ऑफ रोड, बंकित सड़क में कार का घूमना, मैंने कहा वो न्यूटन के गति के नियम में पढ़ाया जाता है, क्योंकि वहां घर्षण बल भी आता है। क्या आता है? घर्षण बल। I hope आपको सारी बातें क्लियर हो गई होगी। तो आज की क्लास के अंदर अपन डिस्कस करने वाले हैं कौन से चैप्टर की शुरुआत करने वाले हैं, न्यूटन के गति के नियम की। एकदम निश्चिंत होके बैठ जाइए, आज की क्लास एकदम बेसिक से स्टार्ट होगी। अब मैं आपको एक बात बताऊं कि न्यूटन के गति के नियम में सिर्फ पहला लेक्चर आपको ऐसा मिलेगा जिसके अंदर आप थोड़ी बहुत थ्योरी सीखोगे, फिर क्वेश्चन ही क्वेश्चन है। आप कहोगे उतने क्वेश्चन एक ही टॉपिक पे आपको 10 से 20 क्वेश्चन करवा दिए जाएंगे। अगर लगेगा कि बच्चे को एक क्वेश्चन में समझ में नहीं आ रहा तो 10 क्वेश्चन सिखा सकते हैं एक ही टाइप के। इसलिए क्वेश्चन की बिल्कुल चिंता ना करें कि क्वेश्चन कम हो रहे हैं या ज़्यादा हो रहे हैं, एकदम निश्चिंत होकर बैठिए। आज की क्लास में मैं आपको बता दूं 20 से 25 मिनट हो सकता है कि एक थ्योरी सीखने को मिले आपको, उसके बाद फिर क्वेश्चन ही क्वेश्चन है। एक बार सर समराइज करिए न्यूटन के गति के नियम के बारे में हमें, कि हमें क्या-क्या पढ़ना है और कौन से वाले टॉपिक पे हमें ज़्यादा ध्यान देना है। तो मैं आपको बता दूं न्यूटन के गति का नियम। सबसे पहले हेडिंग डालो बेटा nlm. क्या हेडिंग डालें? NLM, Newton's laws of motion, Newton's laws of motion, Newton की गति के नियम, न्यूटन की गति के, न्यूटन की गति नहीं है सर, ये न्यूटन के हैं। मैंने कहा हाँ यार क्या बात है, <laughs> न्यूटन के गति के नियम, न्यूटन के गति के नियम।
क्या होता है सर ये चैप्टर? पहली बात, अभी तक आपने जितनी भी चीजें पढ़ी, वेग पढ़ा, त्वरण पढ़ा, कभी किसी ने पूछा आया कहां से? पूछा किसी ने, या किसी ने इस बात का एहसास कराया कि आता कहां से? नहीं कराया सर। मैंने कहा उस बात का एहसास होगा इस वाले चैप्टर में कि न्यूटन के गति का नियम हमें किसके बारे में एहसास कराने वाला है कि जो वेग आता था, त्वरण आता था, उसके पीछे क्या कारण होता था। उसके पीछे कारण होता था बल का। बिना बल के वेग और त्वरण थोड़ी आएंगे सर। क्या मेरी बात समझ में आ रही है? तो त्वरण कहां से आता है? बल से आता है। तो अगर मैं आपसे कहूं कि न्यूटन की गति का नियम आपको तभी बढ़िया से आ सकता है जब आपको बल के बारे में बहुत अच्छे से आता हो। बल के बारे में क्या आता हो? बहुत अच्छे से आता हो। बल के बारे में क्या आता हो? बहुत अच्छे से आता हो। बेटा फिर कह रहा हूं 20 से 25 मिनट आज की क्लास में थ्योरी चलेगी, इसलिए सिर्फ सीखना ही सीखना है, फील लेना है, फील। आज की क्लास के बाद आपको थ्योरी जैसा कुछ नहीं मिलेगा, फिर कंसेप्ट और क्वेश्चन, क्योंकि न्यूटन साहब ने तीन नियम दिए थे, पहला, दूसरा, तीसरा, वो तो सिखाना पड़ेगा, बिल्कुल जीरो लेवल से सिखाया जाएगा, एकदम निश्चिंत रहे इस बात के लिए। क्लियर है? फिर क्वेश्चन, छोटी मोटी थ्योरी, फिर क्वेश्चन, फिर कहानी आपको बिल्कुल ऐसे नहीं लगेगी। और हमेशा कोई भी चैप्टर की शुरुआत होती है तो हमें लगता है कि हाँ थ्योरी पढ़ रहे हैं, थोड़ी बहुत तो पढ़ेंगे, क्योंकि उसके बिना फील नहीं आएगा, एहसास नहीं होगा। अब मैं आपसे कहूं कि बल क्या होता है, सीखते चलते हैं वन बाय वन। बल क्या होता है भाई, कौन बताएगा? कि सर किसी वस्तु को धक्का देना या खींचने का जो एहसास है वही तो बल है। किसी वस्तु को धक्का देना या खींचने का जो एहसास है वो बल है। बल वो है जो किसी वस्तु की स्थिति में परिवर्तन कर सकता है, किसी वस्तु को खींच सकता है, धक्का दे सकता है। मैंने कहा बल किस प्रकार से लगाए जा सकते? क्या किसी वस्तु को बिना छुए भी बल लग सकता है? अरे बोलो, क्या किसी को बिना कांटेक्ट करे भी बल लग सकता है? क्या कांटेक्ट करने पर ही बल लगता है? मैंने कहा इस पेन को मैं ऊपर ले जा रहा हूं, क्या ये मैंने छू के बल लगाया? हाँ, कांटेक्ट में संपर्क बल। मैंने कहा इस पेन को छोड़ दो, बिना छुए धरती माता ने इसको खींच लिया। कौन सा बल? असंपर्क बल। यानी कि बल दो प्रकार के। बल कितने प्रकार के? दो प्रकार के। सर हमने तो कुछ और ही पढ़ा था। मैंने कहा आपने बल पढ़े थे, गुरुत्वाकर्षण बल, गुरुत्वीय बल, चुंबकीय बल, स्थिर वैद्युत बल, नाभिकीय बल, उनकी बात नहीं कर रहा मैं, मैं बात कर रहा हूं दो तरह के बल, संपर्क बल, असंपर्क बल। बहुत बढ़िया, संपर्क बल, असंपर्क बल। संपर्क बल जो छूने से आते हैं, जिसका एहसास होता है। पर जीवन में ऐसे भी बल होते हैं जो बिना छुए भी लगते हैं, बिना छुए भी लगते हैं। पीछे वाली बेंच में बैठे हुए बच्चों के बीच में तो नहीं लग रहा असंपर्क बल? लग रहा है क्या? नहीं लग रहा सर। बहुत बढ़िया। इस वाले चैप्टर में अगर अपन बात करें संपर्क बल, क्या संपर्क बल जो कांटेक्ट में आने से आते हैं, जैसे स्प्रिंग बल संपर्क बल है, तनाव बल संपर्क बल है, घर्षण बल संपर्क बल है, प्रतिक्रिया अभिलंब प्रतिक्रिया बल। देखो संपर्क बल के बारे में मैं एक बार पूरा का पूरा आपके सामने ओवरव्यू लिख देता हूं, कौन कौन से बल है संपर्क बल। प्रतिक्रिया बल, अभिलंब प्रतिक्रिया बल बोलते हैं इसको, प्रतिक्रिया बल बोलो या अभिलंब प्रतिक्रिया बल बोलो, अभिलंब प्रतिक्रिया बल पहला सर, दूसरा, पहला दूसरा तनाव बल, तनाव बल, तीसरा मैंने कहा स्प्रिंग बल, स्प्रिंग बल सर, चौथा मैंने कहा घर्षण बल। अच्छा सर असंपर्क बल, मैंने कहा गुरुत्वाकर्षण बल, गुरुत्वाकर्षण बल, फिर चुंबकीय बल, स्थिर विद्युत बल, बहुत सारे है ना। ऐसे करते करते हमारे काम के क्या है इस चैप्टर में, इस वाले पूरे चैप्टर में हमें तभी एहसास होगा जब संपर्क में आएंगे किसी के। सर गुरुत्वाकर्षण बल भी तो पढ़ते हैं हम, मैंने कहा गुरुत्वाकर्षण बल पढ़ते हैं, पर अगर आपको nlm, अगर आपसे कोई कहे कि न्यूटन का गति का नियम आता है, आप तभी बोल सकते हो उसको कि न्यूटन का गति का नियम अगर आपको आता है तो आपको इन बलों से, कौन से बलों से, संपर्क बलों से डील करना आना चाहिए। ये सारे बल आपको बहुत अच्छे से आने चाहिए, सारे के सारे बल। यानी कि न्यूटन के गति के नियम में सिर्फ और सिर्फ किसका अध्ययन है, इन चारों बलों का। अगर ये आ गए ना तो मान लेना न्यूटन के गति के नियम के क्वेश्चन ऐसे ऐसे होंगे। आपका क्वेश्चन ही इस बात से अटक जाता है कि इन बलों के साथ डील करना नहीं आता सर, इन्हीं का अध्ययन है न्यूटन के गति के नियम में। अच्छा, मतलब रियल कहानी स्टार्ट होगी यहां से। अब न्यूटन के गति के नियम को दो भागों में बांट के पढ़ाता हूं मैं। कैसे कि पहले वाले लेक्चर में आपको थ्योरेटिकल पोर्शन सिखाया जाता है, वो क्या है कि न्यूटन की गति के तीन नियम हैं। न्यूटन की गति के कितने नियम हैं? तीन नियम हैं। उन पे चर्चा करते हैं सबसे पहले अपन।
पहले एक बार बढ़िया से चर्चा करते हैं, फिर लिखना स्टार्ट करेंगे एकदम फील के साथ। मैं आपसे कहूं कि न्यूटन साहब ने पहला नियम क्या दिया, मैं आपसे कहूं कि न्यूटन साहब ने पहला नियम क्या दिया, हेडिंग डालो न्यूटन का पहला नियम। न्यूटन का पहला नियम क्या बोला न्यूटन साहब ने? पहला नियम कौन बोलेगा? इसका एक और नाम होता था, इसका एक और नाम होता था जड़त्व का नियम। जड़त्व का नियम। अच्छा, अब जैसे ही जड़त्व लिखा तो मेरे दिमाग में एक और ख्याल आया, मेरे दिल में एक और ख्याल आया कि यार ये जड़त्व क्या होता है। सही बात है सर। तो पहले बताओ न्यूटन का पहला नियम क्या था? न्यूटन साहब ने बोला कि अगर कोई वस्तु है उस पर कुल बल जीरो कर दो, कोई बल नहीं लग रहा दुनिया का, या बल लग भी रहा है पर कुल बल कितना है? शून्य है। कुल बल कितना है? शून्य है। मान लो कि कोई वस्तु है ऐसे रखी हुई है, अब मैं आपसे कहूं कि ये एम द्रव्यमान की वस्तु एक टेबल पे रखी हुई है, क्या इसमें बल जीरो है? बल का शून्य होना और कुल बल का जीरो होना दोनों अलग-अलग बातें हैं, दोनों अलग-अलग बातें हैं, बिल्कुल एकदम निश्चिंत होकर ध्यान से सीखना। क्या जीरो है? कुल बल जीरो है, यानी कि नेट फोर्स जीरो है, यानी कि कुल बल जीरो है। क्या आप चाहते हो कि ये वस्तु यहां से हटाकर दूसरी जगह रखी जाए तो क्या बल लगाना पड़ेगा? हाँ। क्या बिना बल लगाए इस वस्तु की स्थिति में परिवर्तन हो सकता है? बिल्कुल नहीं हो सकता। अगर ये यहां रखी है अनंत काल के लिए यहीं रखी रहेगी, इसको हटाया तब ही जा सकता है, इसकी स्थिति में परिवर्तन तभी हो सकता है जब बाहें बल लगे, नहीं तो नहीं होगा। मतलब आप कहना चाहते हो कि कोई वस्तु रुकी हुई है तो वो रुकी हुई रहेगी, कोई वस्तु रुकी हुई है तो वो रुकी हुई रहेगी अगर उस पर कुल बल जीरो है तो। मैंने कहा हाँ। और सर अगर कोई चल रही है तो? मैंने कहा तब भी ऐसा ही होगा। अगर कोई वस्तु ऐसे चल रही है, मान लो एक बॉल है, ऐसे चल रही है वी नियत वेग से, नियत वेग से एम द्रव्यमान की, वेग ना बदल रहा है, ना कम हो रहा है, ना ज्यादा हो रहा है, ना इसकी दिशा बदल रही है, मतलब वेग नियत है। वेग नियत मतलब कुल बल कितना है? जीरो है। सर अगर किसी बॉल को हम ऐसे फेंक देते हैं तो थोड़ी दूर जाने के बाद वो रुक जाती है, थोड़ी दूर जाने के बाद वो रुक जाती है। मैंने कहा बिल्कुल रुकती है, क्योंकि घर्षण बल भी तो लगता है रियल में। हाँ सर, हवा का प्रतिरोध भी तो लगता है, हवा भी तो पीछे धक्का देती है। अरे कभी आपने अगर दौड़ लगाई हो, गाड़ी में चले हो, तो हवा आपको कहाँ धकेलती है? पीछे। मैंने कहा हवा का प्रतिरोध और घर्षण बल को भी अगर आप जीरो कर दो और फिर फेंको किसी बॉल को, चलती रहेगी, वो नहीं रुकेगी। तो न्यूटन साहब ने भी यही बोला कि अगर किसी निकाय पर कुल बल जीरो है और अगर वो रुका हुआ है तो रुका रहेगा और गतिमान है तो गतिमान ही रहेगा, जब तक उस पर क्या नहीं लगे, बाह्य बल नहीं लगे। क्या नहीं लगे? बाह्य बल नहीं लगे। लिखें न्यूटन की गति का पहला नियम, न्यूटन साहब का पहला नियम। ये गति का पहला समीकरण नहीं है कि v बराबर u plus A T हो जाए, ये गति का नियम है। समीकरण और नियम both are different thing. Clear? Newton साहब ने बोला कि अगर किसी निकाय पर कुल बल शून्य है, कुल बल शून्य है, स्थिर है तो स्थिर रहेगी, स्थिर है तो स्थिर रहेगी, तो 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 रहेगी, स्थिर रहेगी। गतिमान है, गतिमान है तो गतिमान रहेगी, गति में मान रहेगी। बहुत बढ़िया, बहुत सुंदर। तो सर जड़त्व क्या होता है? ये जड़त्व क्या है? जड़त्व किसी भी वस्तु का वह गुण है जो उसकी स्थिति में परिवर्तन का विरोध करता है। जड़त्व सबके पास है, हमारे पास भी जड़त्व है, आपके पास भी जड़त्व है, मेरे पास भी जड़त्व है, आपके पास भी जड़त्व है। आपकी स्थिति में अगर कोई परिवर्तन का विरोध करेगा, आपकी स्थिति में कोई परिवर्तन करेगा तो क्या आप विरोध करोगे? करोगे कि नहीं करोगे? आप मान लो कि बरसों से किसी घर में रहते थे, बाहर से कोई आता है और कहता है कि निकल ले, क्या कहोगे कि ठीक है भाई साहब निकलते हैं, हम तो चलते हैं? कहोगे या विरोध करोगे? सर विरोध करेंगे। अरे यही जड़त्व है। जड़त्व किसी भी वस्तु का वह गुण है जिसके कारण वो अपनी स्थिति में परिवर्तन का विरोध करता है। लिखे, जड़त्व किसी भी वस्तु का वह गुण है। लिखो लिखो लिखो, आज लिखना है भाई। क्या सर डेली नहीं लिखते? मैंने कहा लिखते हो, आज थ्योरेटिकल चीजें लिखनी पड़ेगी। जड़त्व किसी भी वस्तु का वह गुण है, किसी भी वस्तु का वह गुण है जिसके कारण, जिसके कारण स्थिति में परिवर्तन का विरोध होता है। स्थिति में परिवर्तन का विरोध होता है, विरोध होता है। बहुत बढ़िया।
कैसे पता चला सर विरोध होता है? मैंने कहा अगर कोई वस्तु रखी हुई है और उसकी स्थिति में परिवर्तन करोगे तो क्या बल लगाना पड़ेगा? हाँ, तो वो बल ही इस बात का एहसास है कि उस वो क्या कर रहा है, स्थिति में परिवर्तन का विरोध कर रहा है। दीवार के धक्का दे के देखो, क्या आपको एहसास होगा कि दीवार भी धक्का लगा रही है? मतलब आपको उसकी स्थिति में परिवर्तन के विरोध का एहसास वो बल करा रहा है। क्या बात समझ में आ रही है? जड़त्व किसी भी वस्तु का वह गुण है जिसके कारण स्थिति में परिवर्तन का विरोध होता है, था और हमेशा होता रहेगा। जड़त्व तीन प्रकार के होते हैं। गति का जड़त्व, गति का जड़त्व। दूसरा स्थिर अवस्था का जड़त्व, स्थिर अवस्था का जड़त्व। पढ़ा तो बहुत जगह होगा, एहसास आपको हो रहा होगा अब। और दिशा का जड़त्व, दिशा का जड़त्व। चलो भाई वन बाय वन सीखते हैं। There are three type of inertia. जड़त्व को बोलते हैं बेटा इनर्शिया। तीन तरह के जड़त्व होते हैं, गति का जड़त्व, स्थिर अवस्था का जड़त्व और दिशा का जड़त्व। गति का जड़त्व कैसे? कि अगर मैं आपसे कहूं कि एक दिन की बात थी, घर से निकले थे, एक दिन की बात थी, घर से निकले थे, सिटी बस में सवारी करते थे, गति का जड़त्व की बात हो रही है। ये सिटी बस थी, सीट नहीं मिली सर, सीट नहीं मिली। ड्राइवर को बड़ी जल्दी रहती थी, ऐसे ही चलाता था, सीट नहीं मिली, बालक ऐसे खड़ा हो गया, ऐसे खड़ा था। ड्राइवर साहब ने गाड़ी को चलाना स्टार्ट किया, अचानक से ड्राइवर साहब के पैर से क्लच छूट गया, अचानक से गाड़ी आगे झटके से आगे बढ़ती है, आगे बढ़ती है। गति का जड़त्व पढ़ रहे हो? हाँ। तो क्या होगा? दो सिचुएशन क्रिएट करा के बताऊंगा मैं। गाड़ी रुकी हुई है, अचानक से चलती है, पीछे धक्का लगेगा कि आगे लगेगा? गाड़ी अचानक से अगर आगे चलने लग जाए रुकी हुई, तो कहाँ धक्का लगता है? पीछे। पर मैं यही बात कहूं कि गाड़ी चल रही थी, हम तो खड़े थे, हम क्या बात कर रहे हैं? गति के जड़त्व की बात कर रहे हैं। गाड़ी चल रही थी ऐसे वी वेग से, आगे मान लो कि कोई आता है, ब्रेकर आता है, क्या आता है? ब्रेकर। ड्राइवर ने ब्रेक लगाया, सोचो आपके साथ क्या होने वाला है। सर जैसे ही ब्रेक लगाएगा हमें आगे की तरफ धक्का लगता है, आगे की तरफ क्या लगता है? धक्का लगता है। कैसे हुआ ये सारा कार्यक्रम कि जब सर बस चल रही थी तब हम जब बस में खड़े थे तो हमारी पूरी बॉडी बस के साथ गतिमान थी एक वेग से, पर जैसे ड्राइवर साहब ने धक्का लगाया, ड्राइवर साहब ने क्या लगाया? धक्का लगाया। धक्का लगाया कि ब्रेक लगाया? ब्रेक लगाया सर। ड्राइवर साहब धक्का कैसे लगाएंगे? आप भी क्या मजे मारते हो कभी कभी सर। ड्राइवर साहब ने क्या लगाया? ब्रेक लगाया। ब्रेक लगाते ही गाड़ी तो रुक गई, गाड़ी के साथ बॉडी का जो नीचे वाला भाग है वो किस में आ गया? रेस्ट में। पर ऊपर वाला भाग अभी भी वी वेग से गतिमान है, वो आपको कहां ले जाना चाहता है? आगे। तो फिर आपको क्या लगा? आगे की तरफ झटका लगा। वो झटका इस बात का एहसास है कि वो अपनी गति में परिवर्तन का क्या कर रहा है, विरोध कर रहा है। इसी को बोलते हैं गति का जड़त्व। अगर कोई आपसे पूछे कि अगर कोई वस्तु अपनी गति में परिवर्तन का विरोध करती है तो उसको बोलते हैं गति का जड़त्व। लिखिए, क्या बात समझ में आई है? गति में परिवर्तन का विरोध, का विरोध, गति का जड़त्व। I hope आप इंजॉय कर रहे होगे, आपको बातें भी समझ में आ रही होगी। चलो देखो, अब है सर दूसरा स्थिर अवस्था का जड़त्व। स्थिर अवस्था का जड़त्व, यही सिचुएशन में आपके सामने क्रिएट कर दूं। अरे बस थी, खड़ी हुई थी, अचानक से चलने लग जाए, अचानक से बस चलने लग जाए, हम भी खड़े हुए थे ऊपर ऐसे, चलो भाई ये लो, अचानक से बस चलने लग जाए, रुकी हुई थी, कहां झटका लगता है? पीछे की तरफ, क्योंकि जब बस अचानक से चलेगी तो बॉडी पूरी की पूरी रेस्ट में थी, नीचे वाला पार्ट तो बस के साथ आगे निकल लेगा, पर ऊपर, ऊपर वाला तो भी रुका हुआ ही है। ऐसा थोड़ी है कि बरसों तक रुका हुआ है, ये बहुत कम सेकंड के लिए कहानी होती है। ऐसा थोड़ी है नीचे वाला पार्ट बॉडी का अलग हो गया, आगे निकल गया, ऊपर वाला देख रहा है कि आएगा, जुड़ूंगा, निकलूंगा। बहुत कम सेकंड के लिए झटका लगता है। और लगता है कि नहीं लगता? यानी कि जब बस अचानक से चलने लगती है, रुकी हुई बस जब अचानक से चलने लगती है तो हमें पीछे की तरफ झटका लगता है। यह है स्थिर अवस्था का जड़त्व। इस झटके ने हमें इस बात का एहसास कराया कि आपकी रुकी हुई स्थिर अवस्था, जिस स्थिति में आप थे, रुकी हुई अवस्था में थे, उस अवस्था का परिवर्तन हो रहा है। विरोध कर कैसे करेगा? पीछे झटका देकर। नहीं आया। यानी कि स्थिर अवस्था में परिवर्तन का विरोध, स्थिर अवस्था में परिवर्तन का विरोध।
स्थिर अवस्था का जड़त्व। तो सर दिशा का जड़त्व भी सिखा दो, उसने क्या बिगाड़ा है? मैंने कहा देखो दिशा का जड़त्व, घूमने गए हो कि हाँ सर, दिशा का जड़त्व, घूमने तो गए हैं सर। मैंने कहा घूमने जाते हो और मान लो पर्सनल कार या जीप लेके गए या बस में भी सवारी करी और बस वाला बहुत तेज बस चलाता है और जब टर्न आता है तो बहुत स्पीड के साथ टर्न लेता है सर, वो सुनता ही नहीं है बस वाला हमारी। तो हमें क्या ऐसा एहसास होता है कभी-कभी कि मान लो ऐसे जा रहे थे, ऐसे जा रहे थे, फिर बस तो ऐसे घूम गई, किससे? स्टेयरिंग से। पर हमें, हमारे पास तो इस वाली दिशा में अभी भी वेग है। हाँ, तो ये वेग हमें कहाँ ले जाता है? बाहर की तरह। जब किसी मोड़ पर बस को घुमाया जाता है तो उसमें बैठे हुए यात्रियों को, बालकों को, या जो आपकी चाहत हैं उनको उस घुमाव के बाहर की तरफ झटका लगता है। हाँ सर, यही दिशा का जड़त्व है कि अगर आपके दिशा में परिवर्तन होगा तो उसका जो विरोध है वो दिशा का जड़त्व है। दिशा में परिवर्तन का विरोध। आया? पक्की बात है, सोच लो, समझ लो, आया कि नहीं आया? पक्की बात। तो पहला नियम आपका हो गया कंप्लीट, इतना ही याद रखना है। क्या कि पहला नियम कहता है कि सर अगर किसी निकाय पर कुल बल जीरो है, रुका है तो रुका रहेगा, चल रहा है तो चलता रहेगा। यह जड़त्व का नियम भी होता है और जड़त्व के तीनों नियम मैंने आपको सिखा दिए। अब दूसरा नियम, हेडिंग डालें, न्यूटन की गति का, न्यूटन का दूसरा नियम। न्यूटन साहब बहुत बड़े साइंटिस्ट थे तो उन्हीं के नाम पे नियम चल रहे हैं। दूसरा नियम, बहुत बढ़िया। क्या है न्यूटन का दूसरा नियम, कौन बताएगा? कुछ तो है न्यूटन का दूसरा नियम। न्यूटन का दूसरा नियम तभी आपको आ सकता है क्योंकि न्यूटन का दूसरा नियम ये कहता है कि संवेग में परिवर्तन की दर आरोपित बल के बराबर होती है। पहले संवेग तो समझ में आए। न्यूटन का दूसरा नियम सीखने के पहले आपको क्या सीखना होगा, इसका सब टॉपिक संवेग, मोमेंटम।
कौन बताएगा भाई संवेग को? P, जिसको P से प्रदर्शित करते हैं। I think आपने थोड़ा बहुत तो जाना ही होगा कहीं ना कहीं से। क्या होता है संवेग, कौन बताएगा भाई संवेग क्या होता है? कि सर संवेग होता है द्रव्यमान इंटू वेग का गुणनफल। मैंने कहा क्या बात है यार, आपको तो आता है। यानी कि मैं लिख सकता हूं संवेग बराबर द्रव्यमान इंटू वेग। अरे वाह, और कुछ, और कुछ कहना चाहते हो संवेग के बारे में? सर एमवी, सर मात्रक लिख दो, और क्या कहेंगे, लिखो भाई केजी इंटू मीटर पर सेकेंड, ठीक है। और कुछ, ये तो मात्रक लिख दिया, और कुछ सर सदिश राशि अदिश राशि की सदिश है। मैंने कहा ये भी बहुत बढ़िया है भाई, सदिश है। दिशा वेग में परिवर्तन की दिशा में, वेग में परिवर्तन की दिशा में, वेग की दिशा बोल दो, वेग में परिवर्तन बोल दो। ये क्या इतनी सी कहानी से काम चल जाएगा? ये तो किताबी डेफिनेशन पढ़ाई है सर। संवेग द्रव्यमान इंटू वेग का गुणनफल होता है, ये संवेग होता है। मैं आपसे कहूं संवेग से आप समझते क्या हो, क्या एहसास है जीवन में संवेग से? इस बात का एहसास कैसे होगा कि संवेग से हमें ये पता चलता है कि किसी वस्तु का संवेग ज़्यादा तो ये है ज़्यादा, किसी वस्तु का संवेग कम तो ये है कम। तो सुने, मैं आपसे एक बात कहूं कि एक प्लास्टिक का बॉल है, दो मीटर पर सेकंड से आपकी तरफ फेंकूं, प्लास्टिक का बॉल जो आता है वो दो रुपये वाला फेंकूं, कैच कर लोगे? पक्की बात है, कर लेंगे सर। यही बात मैं आपसे कहूं कि ट्रेन भी उतने ही वेग से आपके सामने आ रही है, दो मीटर पर सेकंड से, करके बताओ कैच ट्रेन को रोक लोगे क्या? क्या बॉल को रोक लिया था? हाँ। ट्रेन को नहीं रोका, क्यों सर? ट्रेन का द्रव्यमान ज्यादा है, और मैंने कहा बॉल का कि कम है। मैंने कहा द्रव्यमान कम ज्यादा होने से संवेग बदलता है कि हाँ। यानी कि संवेग का मतलब ये नहीं है कि वेग ज्यादा होगा तो संवेग ज्यादा है। मैं नहीं कहता कि वेग ज्यादा होगा तो संवेग ज्यादा नहीं होगा, हो सकता है, पर संवेग द्रव्यमान पे भी निर्भर करता है। बिल्कुल सही है। तो फिर सर वो रोकने वाली कहानी क्या थी? मैंने कहा सुनो, वो जो प्लास्टिक वाली बॉल थी उसको तो रोक पाए आप क्योंकि उसका संवेग कम था, तो क्या रोकने के लिए बल लगाना पड़ा? हाँ, पर ट्रेन को नहीं रोक पाए कि नहीं रोक पाए सर, क्योंकि उसको रोकने के लिए ज्यादा बल की आवश्यकता चाहिए क्योंकि उसका संवेग ज्यादा है। हाँ, कुछ कुछ समझ आ रहा है सर अब। मैंने कहा यही बात एक और एग्जाम्पल से मैं आपसे कहूं कि मोटरसाइकिल की बैटरी डिस्चार्ज, धक्का प्लेट हो गई, अब धक्का देके स्टार्ट करनी है, कितने जने चाहिए धक्का देने के लिए? सर एक जने से काम चल जाएगा, एक या दो ले लो सर। इनका वो जो बड़ा ट्रक आता है ट्रोला, उसके साथ भी ऐसा ही हुआ, उसकी बैटरी डिस्चार्ज, धक्का देना है, नहीं होगा बिना उसके। अगर आप बात करो या तो दूसरा ट्रोला आगे अटैच करो और उससे खींच लो, स्टार्ट करो, या कितने जने की, बहुत सारे लोग चाहिए। यानी कि ट्रोले को चलाने के लिए ज़्यादा बल लगाना पड़ेगा, जबकि मोटरसाइकिल को चलाने के लिए कम बल लगाना पड़ेगा, क्योंकि उसका संवेग कम है, ट्रोले का संवेग ज़्यादा है। सेम यही बात, बॉल को रोकने के लिए कम बल लगाना पड़ेगा, ट्रेन को रोकने के लिए ज़्यादा बल लगाना पड़ेगा। और यही रीज़न है कि साइकिल के ब्रेक ट्रेन में नहीं लगाए जाते हैं, साइकिल के ब्रेक ट्रेन में नहीं लगाए जाते हैं। भाई ब्रेक का काम रोकना है, अब वो साइकिल को रोके ट्रेन को रोके, बात तो एक ही है। पर साइकिल के ब्रेक से क्या ट्रेन को रोक सकते हो? नहीं ना। यानी कि संवेग हमें इस बात का एहसास कराता है कि किसी वस्तु को रोकने या चलाने के लिए कितने बल की आवश्यकता होगी। किसी वस्तु को रोकने या चलाने के लिए कितने बल की आवश्यकता होगी, इस बात का एहसास कौन कराता है? संवेग। लिखें, एहसास है जिंदगी का। संवेग हमें इस बात का एहसास कराता है, कराता है कि किसी वस्तु को रोकने व चलाने के लिए कितने बल की आवश्यकता होगी, कितने बल की आवश्यकता होगी। क्लियर एकदम पक्की बात। आज के बाद संवेग में कोई दिक्कत कैसी भी, आपको सिर्फ फॉर्मूला नहीं आना चाहिए, एहसास होना चाहिए उसके बारे में। अच्छा सर, एकदम क्लियर है, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत सुंदर। आप सुने, देखो हमने कहा न्यूटन की गति का दूसरा नियम पढ़ रहे हैं ना, न्यूटन का दूसरा नियम। अब बढ़िया से समझ आएगा सर, दूसरा नियम, न्यूटन का दूसरा नियम बढ़िया से आएगा सर, एकदम जबरदस्त तरीके से समझाया जाएगा। सुने ध्यान से, सुने ध्यान से। मैंने कहा कि एक वस्तु है, इसका द्रव्यमान m है और v वेग से जा रही है या v1 वेग से जा रही है, कुछ भी समझ लो।
आपको एक सिचुएशन दी गई है, एम द्रव्यमान की वस्तु v1 वेग से जा रही है, आपसे कहूं इसका वेग बदल दो, क्या वेग बदलेगा तो संवेग बदलेगा? हाँ। अब वेग कैसे बदलोगे आप इसका? सर या तो इसको धक्का देना पड़ेगा आगे की तरफ या पीछे की तरफ, तो वेग बदल जाएगा। मैंने वेग बदलने का बोला है, चाहे कम करो या ज्यादा करो। हाँ, यानी कि बल लगाना पड़ेगा या तो समान दिशा में या विपरीत दिशा में। तो हमने कुछ बल लगाया, क्या लगाया? एफ बल लगाया, और इस वस्तु का वेग v2 हो गया। क्या संवेग बदला? हाँ, संवेग बदला, पर द्रव्यमान तो नहीं आता। हाँ, द्रव्यमान भी बदल सकते थे तो संवेग बदलता। मैंने कहा हाँ, अगर आप द्रव्यमान बदलते तब भी संवेग बदलता, वेग बदलोगे तब भी बदलता। तो क्या सर इस वाली कंडीशन में जब जब बल लगाएंगे तो क्या संवेग बदलेगा? हाँ, न्यूटन साहब ने भी यही बोला कि किसी वस्तु के संवेग में परिवर्तन की दर आरोपित बल के समानुपाती होती है। किसी वस्तु के संवेग में परिवर्तन की दर आरोपित बल के समानुपाती होती है। लिखें, किसी वस्तु के संवेग में परिवर्तन की दर, परिवर्तन की दर आरोपित बल के समानुपाती, समानुपाती होती है। यानी कि सर ये कहना चाहते हो डीपी बाई डी टी, मैंने कहा हाँ, कि सर समानुपाती चिन्ह हटाओगे तो एक नियतांक आता है, मैंने कहा भूल जाओ, वन आता उसका मान, तो डायरेक्ट ये पड़ा होगा डीपी बाई डी टी। <coughs> नहीं आया। यही न्यूटन साहब का दूसरा नियम है कि सर बात तो समझ में आ गई। न्यूटन साहब की गति का दूसरा नियम, न्यूटन साहब ने क्या बोला कि किसी वस्तु में आरोपित बल संवेग में परिवर्तन की दर के बराबर है, यही लिख दो बस, समानुपाती या बराबर, ठीक है। तो एक बार एक क्वेश्चन पूछा गया नीट के अंदर, किसके अंदर? नीट के अंदर बेटा। सर नीट की तो क्लास है, कभी-कभी जेई अगर निकल जाता है मुझसे तो कंफ्यूजन में मत आ जाया करो कि ये जेई की क्लास चल रही है। जेई मेंस के क्वेश्चन भी तो पूछ लिए जाते हैं कभी-कभी यार। अब तुम लोग यार परेशान हो जाते हो कि सर जेई वाली तो क्लास नहीं है। बिल्कुल नहीं होना, नीट वाली क्लास है ये। अच्छा सर, अच्छा अच्छा, आप देखो सर, मैंने कहा बोलो, देखो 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 सर क्या पूछा, देखो सर बता दो, अब क्वेश्चन बता दो। देखो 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 नीट वाले बच्चों, देखो क्या पूछा, देखो बेटा देखो, उन्होंने कहा न्यूटन की गति का की और के में परेशान मत होना, दूसरा नियम है, दूसरा नियम है, क्या है भाई न्यूटन की गति का दूसरा नियम? तो उन्होंने ऑप्शन दिए कि F बराबर D P by D T, एक से दो तीन चार कितने भी ऑप्शन सही हो सकते हैं, आपको सोचना है। F बराबर M D V by D T, C F बराबर D upon D T M V, बहुत बढ़िया। फोर F बराबर V D M by D T. चलो भाई चारों ऑप्शन आपके पास हैं, चारों ऑप्शन आपके पास हैं। बोलो भाई, one two three four A B C D. Sir देखो पहले वाला एकदम सही है, अभी पढ़ाया आपने। दूसरा वाला सही है गलत है? सर हमने तो यही पढ़ा है, दूसरा वाला ही तो बहुत बार पढ़ा है सर, सही है गलत है? जब भी क्वेश्चन पूछा जाता है तो अप्रोच कैसे मारते हैं उसको पढ़ा करो। ऐसा नहीं है कि थ्योरी क्यों पढ़ाई जाती है, थ्योरी इसलिए पढ़ाई जाती है बेटा, थ्योरी से एहसास होता है इस बात का। ज़्यादा डायरेक्ट भी लिख देता आपको, पर एहसास अब हो रहा होगा आपको। बहुत बार नीट के अंदर थ्योरी से क्वेश्चन आते हैं, जितने ज़रूरी क्वेश्चन उतने ज़रूरी थ्योरी भी हैं। कभी कभी यार बहुत आसान क्वेश्चन पूछ लिया जाता है और हम क्या है कि हम रट्टा मार के रखते हैं कि sir M D V by D T था, D V by D T को ए लिख देते हैं, एम ए हो जाता है। अरे ये गलत है, ये न्यूटन की गति का दूसरा नियम नहीं है। न्यूटन साहब ने बोला संवेग में परिवर्तन की दर, ये क्या कह रहा है, द्रव्यमान इंटू वेग में परिवर्तन की दर। ये न्यूटन की गति का दूसरा नियम नहीं है। यहां द्रव्यमान नियत है इसलिए बाहर आ गया, ये तो वेग में परिवर्तन की दर है, ये गलत है, ये सही है। M V by D T, P की जगह एम वी लिख सकता हूं भाई, ये ये भी गलत है। क्या बात समझ आई है? अरे बोलो, आई है भाई, आई है। तो बढ़ाते हैं आगे न्यूटन साहब के नियम को। उन्होंने कहा ये कि F बराबर D upon D T M into V. अब मैंने ऐसा कब बोला कि द्रव्यमान नियत रहेगा या वेग नियत रहेगा? अरे दोनों बदल सकते हैं भाई, दोनों बदल सकते हैं, बदलने दो, किसको ही बदले।
तो हमने कहा कि दोनों बदलेंगे तो जब दो चीजों का अवकलन होता है तो हमें करना आता है कि एक को बाहर रखेंगे, दूसरे का कर देंगे क्या, अवकलन, फिर दूसरे को बाहर रखेंगे, पहले का कर देंगे। मैंने कहा क्या अवकलन सर, और क्या करेंगे? यानी कि ये है न्यूटन की गति का दूसरा नियम, जब दोनों बदले। पर हमारे लिए 99% इस चैप्टर में द्रव्यमान नियत है, द्रव्यमान नियत हो, द्रव्यमान नियत हो तो बेटा dm by D T क्या हो जाएगा, जीरो, और dm by D T zero हो जाएगा तो F बराबर क्या, m dv by D T, और ये आ गया क्या बेटा, m इंटू ए। ये F क्या है, F है कुल बल, आया ही नहीं। तो हमने सीखा कुल बल का समीकरण द्रव्यमान इंटू त्वरण जब द्रव्यमान नियत होता है। सर द्रव्यमान बदलता है तब भी तो पढ़ाया जाता है, मैंने कहा वो द्रव्यमान केंद्र में पढ़ेंगे। अगर आपको कभी लगे ऐसा कि किसी चैप्टर से कोई टॉपिक छूटा है, एकदम निश्चिंत हो जाइए, आपका कोई टॉपिक नहीं छूटेगा। हो सकता है कि वो टॉपिक किसी अगले चैप्टर में पढ़ाया जाता हो, क्योंकि हो सकता है आपने कहीं और जगह पढ़ा हो, तो क्या पढ़ा हो कि ये टॉपिक इस चैप्टर में पढ़ाया हो, अपने यहाँ हो सकता है कि ये टॉपिक कहीं और जगह किसी और चैप्टर में पढ़ाया जाए, टॉपिक कोई नहीं छूटेगा, एकदम निश्चिंत रहे। तो द्रव्यमान जब बदलेगा तो वो वाला टॉपिक हम द्रव्यमान केंद्र में पढ़ते हैं, वेरिएबल मास सिस्टम पढ़ते हैं उसको बेटा, परिवर्तित द्रव्यमान निकाय। ठीक है सर, न्यूटन की गति के दूसरे नियम में कोई दिक्कत हो तो बोलो किसी को कैसी भी। अब है लास्ट क्या, न्यूटन की गति का तीसरा नियम। लास्ट का मतलब न्यूटन गति का तीसरा नियम लास्ट है, क्लास का लास्ट थोड़ी है। न्यूटन की गति का तीसरा नियम क्या कहा न्यूटन साहब ने, third law, nlm three, nlm three, Newton साहब का, न्यूटन का तीसरा नियम, तीसरा नियम, तीसरा नियम, न्यूटन का तीसरा नियम सर, बहुत बढ़िया। कौन बताएगा भाई तीसरा नियम, कौन बताएगा? सबको आता है, एक हाथ दो एक हाथ लो, है ना। क्रिया प्रतिक्रिया का नियम, कौन सा नियम? क्रिया प्रतिक्रिया का नियम। अगर हम किसी वस्तु पे जितना बल लगाते हैं वो वस्तु भी उतना ही बल परिमाण में समान और दिशा में विपरीत लगाती है। उनका क्या बात कर दी सच में। हाँ, तो दीवार को धक्का मारो देखे, आप तो वापस बाउंस बैक हो के जाओगे। एक बार दौड़ के जाओ, दीवार से टकराओ, दीवार फाड़ के निकल जाएंगे। सर हम तो सलमान खान है। मैंने कहा ऐसा थोड़ी है भाई, बाउंस बैक हो क्या आओगे कि नहीं आओगे? आएंगे सर, दीवार वहीं रहेगी। हाँ तो आप तो कह रहे थे अभी कि सर परिमाण में समान और दिशा में विपरीत लगाता है, तो अगर जितना बल मैंने दीवार पे लगाया उतना ही बल दीवार ने मुझ में लगाया, मैं तो वापस आ गया, पर दीवार तो वही है। मैंने कहा एक और पॉइंट याद रखना है, जो हमने लगाया अगर आप उसको बोलते हो क्रिया, और जो दीवार ने बल लगाया उसको बोलते हो प्रतिक्रिया, इसलिए यह है क्रिया प्रतिक्रिया। पर क्रिया और प्रतिक्रिया दोनों अलग अलग वस्तुओं में लगती हैं। क्रिया और प्रतिक्रिया दोनों अलग अलग वस्तुओं में लगती है। नहीं आया, एक ही वस्तु में नहीं लगता है क्रिया प्रतिक्रिया, अलग अलग वस्तुओं में लगता है। बहुत बढ़िया। दीवार का द्रव्यमान इतना ज़्यादा है कि वो हिलेगी नहीं, हमारा द्रव्यमान कम है, हमारा जड़त्व कम है, इसलिए हम बाउंस बैक होके आ गए। क्या मेरी बात समझ आई है? तो लिखें, <clears throat> प्रत्येक क्रिया के विपरीत, प्रत्येक क्रिया के विपरीत प्रतिक्रिया, प्रतिक्रिया होती है। प्रत्येक क्रिया के विपरीत प्रतिक्रिया होती है जो परिमाण में समान, परिमाण में समान व दिशा में विपरीत होती हैं, विपरीत होती हैं। और एक और पॉइंट स्टार लगा के लिखेंगे, क्रिया व प्रतिक्रिया दोनों अलग अलग वस्तुओं पर लगती हैं, पर लगती हैं। क्या बात समझ में आई है? अरे बोलो। एग्जाम्पल की अगर बात करें कि मान लो कि आप कभी नदी में गए, तैरा है कभी? तैरा, तैरना आता है? तैरने के लिए हम क्या करते हैं, पानी को पीछे धक्का देते हैं, तो पानी हमारे ऊपर बल कहाँ लगाता है? आगे, इसलिए हम तैर पाते हैं। चलने की कहानी भी यही है कि हम पेड़ से नीचे धक्का देते हैं तो नीचे से धरती माता भी हमें कहाँ बल लगाती है? ऊपर, आगे की तरफ, तो हम आगे चल पाते हैं। हाँ सर। या फिर अगर कोई नाव किनारे पर खड़ी है, वहाँ से कूदोगे किनारे की तरफ तो नाव कहाँ जाती है? पीछे। ये सारी बातें आपने टेंथ नाइन्थ में ही पढ़ ली होगी, इसलिए कोई ज़्यादा चर्चा में करना नहीं चाहता इस पर। अपन अपनी काम की बात करते हैं, अब थोड़ा लेवल बढ़ा के। क्या <clears throat> कि सर बात ऐसी है, मैंने कहा क्या कि एक एग्जाम्पल के साथ अपन कार्यक्रम स्टार्ट करते हैं। क्या कि अब बात होगी क्या कि न्यूटन के तीनों नियम हमने समझ लिए, अब बातें होगी किसकी, बलों के प्रकार की। तो बलों के प्रकार में पहला ही प्रकार है अभिलंब प्रतिक्रिया बल, यानी कि न्यूटन के तीसरे नियम से ही पहला बल स्टार्ट हो गया है। अब है चैप्टर का रियल कहानी। अब क्वेश्चन ही क्वेश्चन चलेंगे, न्यूमेरिकल के साथ ही चीजें समझ में आएगी सारी की सारी। अच्छा, अगर मैं आपसे कहूं कि अभिलंब प्रतिक्रिया बल, हेडिंग डालेंगे सबसे पहले, हेडिंग डालेंगे अभिलंब प्रतिक्रिया बल, अभिलंब प्रतिक्रिया बल, इसको एन व आर, किताबों के अंदर आपको एन से भी प्रदर्शित किया हुआ मिल जाएगा, आर से भी। एन का मतलब नॉर्मल, आर का मतलब रिएक्शन, तो दोनों से प्रदर्शित किया जाता है। अच्छा सर, अगर मैं आपसे कहूं कि एक वस्तु है, क्या है, एक वस्तु है, एक वस्तु है, वस्तु ले लेते हैं भाई, अब तो आज तो वस्तु ले लो सर एक, ये रही भाई वस्तु, ठीक है ठीक है ठीक है, एक वस्तु ली अपन ने, ठीक है सर, और इस वस्तु को हमने कहाँ रखा, यहां। कहाँ रखा, यहां रखा। देखो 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 देखो, यहां रख दिया भाई वस्तु को, ऐसे रख दो सर। मैंने कहा अब करते हैं बातें। देखो एम द्रव्यमान की वस्तु को एक सतह पे रख दिया सर, कहां रख दिया, सतह पर। किसकी बातें हो रही हैं सर, बात हो रही है अभिलंब प्रतिक्रिया बल की। सोचो क्या होगा सर, एक बल लगेगा mg, गुरुत्वाकर्षण बल द्रव्यमान केंद्र पर लगता है mg। अच्छा, फिर और क्या कहानी कि सर देखो एक तो mg लगा दिया आपने, मैंने कहा बहुत बढ़िया, ये वस्तु ये ऐसा ही डायग्राम है क्या? हाँ ऐसा ही है सर। मैंने कहा क्या मेरा हाथ इस बक्से पर, इस बॉक्स पर बल लगा रहा है? हाँ। कहाँ लगा रहा है? ऊपर। कौन सी जगह पे? सर आपका हाथ और वस्तु जो संपर्क है, दोनों के बीच में जो संपर्क है, उन दोनों के बीच में बल लग रहा है। क्या बात कर रहे हो, इसीलिए तो इसको क्या बोला जाता है, संपर्क बल बोला जाता है सर, इसीलिए इसको अरे क्या बोला जाता है, संपर्क बल। बहुत बढ़िया। मैंने कहा अगर मैं आपसे एक बात कहूं, क्या बात कहोगे सर? मैंने कहा देखो देखो कि अगर वस्तु के बारे में बात होती तो वस्तु पर ऐसे बल लग रहा है, ऐसे, जहां जहां संपर्क है वहां वहां ऐसे।
ऐसे बल लग रहा है सर, ऐसे। अच्छा, तो फिर वस्तु सतह पर भी तो बल लगा रही होगी। हाँ सर, वस्तु सतह पे भी बल लगा रही है सर। वस्तु क्या कर रही है? सतह पे भी बल लगा रही है। तो देखो सतह के लिए भी बात करते हैं। सतह पे कैसे बल लगाएगी? सतह पे ऐसे बल लगाएगी सर, ऐसे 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 ऐसे। ये जो छोटे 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 बल है इनको ही नाम दिया क्या? अभिलंब प्रतिक्रिया बल। एन, ये है एन वन, ये एन टू, ये एन थ्री, एन फोर, ऐसे बहुत सारे। पर क्या सारे समान दिशा में? हाँ, ऐसे ही नीचे है। तो सब जुड़ के एक बल बना देते हैं, उसको बोलते हैं एन या आर, एन या आर। अच्छा ये बात है सर। मैंने कहा हाँ देखो बेटा, देखो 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 देखो, यहां बनाता हूं वापस में डायग्राम। हाँ सर देखो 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 देखो, यानी कि यहां पर लग रहा है सर एन और यहां पर भी लग रहा है क्या? एन। अच्छा एक बात बताओ, क्या ये वस्तु चल रही है? नहीं सर, ये नहीं चल रही है, रुकी हुई है। हाँ, मतलब नीचे लगने वाला और ऊपर लगने वाला, उस वस्तु पर जो नीचे और ऊपर लगने वाला बल है क्या बराबर होगा? हाँ सर। तो कुल बल कितना है? कि जीरो है। मतलब मैं ये बोल सकता हूं, इसलिए हम क्या करते हैं, ऐसे नॉर्मल बना देते हैं ऊपर वस्तु के लिए, और हम लिख देते हैं एन बराबर एम जी। एन बराबर क्या? एम जी। मतलब जो अभिलंब बल है समतल सतह के लिए वो कितना है? एम जी है। क्या एन बराबर एम जी है? हाँ। तो नीचे लग रहा है कौन? एम जी। ऊपर लग रहा है कौन? प्रतिक्रिया बल। परिमाण समान है? हाँ सर परिमाण समान है। इन दोनों की बात कर रहा हूं मैं, इस वाले की और इस वाले की परिमाण समान है, दिशा दिशा विपरीत है सर, एक ऊपर एक नीचे है, दिशा विपरीत है, दिशा विपरीत है। तो मैं एक छोटा सा प्यारा सा नन्ना सा मुन्ना सा क्वेश्चन पूछ लूं, पूछ लो सर, क्या एन व एम जी क्रिया प्रतिक्रिया बल हैं? क्या एन व एम जी क्रिया प्रतिक्रिया बल है? प्रतिक्रिया बल है? जवाब देना बिल्कुल सोच के। क्या एन व एम जी क्रिया प्रतिक्रिया बल है? परिमाण समान है, मैंने कहा हाँ। दिशा विपरीत है, मैंने कहा हाँ। यही तो बोला था सर, हाँ कि ना, हाँ कि ना, बोलो सोच लो। क्या एन व एम जी क्रिया प्रतिक्रिया बल है?
क्रिया प्रतिक्रिया बल नहीं है। क्रिया प्रतिक्रिया बल किताबों में यही लिखा होता है कि परिमाण समान दिशा विपरीत। एक और पॉइंट आना चाहिए, प्रकृति भी समान हो। क्रिया प्रतिक्रिया के लिए तीसरा पॉइंट। अब ये प्रकृति कहां से आ गई सर, हमें तो यहीं तक आ जाता तो ठीक था। अरे प्रकृति भी समान हो, प्रकृति कैसे? मैंने कहा एन तो है वैद्युत चुंबकीय बल। कैसा बल? वैद्युत चुंबकीय बल बोलते हैं बेटा इसको। क्या बोलते हैं? वैद्युत चुंबकीय बल। अच्छा, वैद्युत चुंबकीय बल समझ नहीं आ रहा, कोई बात नहीं, इलेवेंथ में हो ना, कोई बात नहीं, पर यह तो समझ में आता है गुरुत्वाकर्षण बल। हाँ, कहाँ लगता है? नीचे। क्या जो प्रतिक्रिया बल है वो भी नीचे लग रहा है कि ऊपर लग रहा है? ऊपर लग रहा है। सोचो उसकी प्रकृति गुरुत्वाकर्षण की होती तो वो भी तो नीचे लगता। हाँ सर, मतलब प्रकृति समान नहीं है एन व एम जी की। हाँ, तो ये नहीं है क्रिया प्रतिक्रिया बल नहीं है, तो फिर कौन है? कि मैंने कहा ये जो एन है, जो ब्लॉक है उसकी सतह में ऊपर लग रहा है एन और सतह पे भी नीचे लग रहा है एन, प्रतिक्रिया बल, क्रिया प्रतिक्रिया, ये है दोनों क्रिया प्रतिक्रिया, क्योंकि ये दोनों परिमाण में भी समान है, दिशा में विपरीत है, प्रकृति भी समान है, क्रिया प्रतिक्रिया ये है। क्या बात समझ आई है फील के साथ? कोई परेशानी, कोई दिक्कत? पक्की बात है, सोच लो। आज के बाद जीवन में अगर आपसे कोई पूछेगा क्रिया प्रतिक्रिया क्या होता है, परिमाण समान हो, दिशा विपरीत हो, प्रकृति भी समान हो, यह है क्रिया प्रतिक्रिया बल। कैसे लगता है? सतह के लंबवत लगता है। कैसे लग रहा है रे? सतह के लंबवत लगता है, और ऐसे लगता है कि सतह को दबाना चाहता है। देखो ना, देखो इसकी दिशा ऐसे हो कि सतह को दबाना चाहता है, सतह के लंबवत और सतह को दबाना चाहता है। क्रिया प्रतिक्रिया बल सतह के लंबवत लगता है, सतह के लंबवत लगता है। कोई दिक्कत, परेशानी कैसी भी बोल दो। चलो आ जाओ। अब बात होगी क्या क्रिया प्रतिक्रिया बल के बारे में। बात तो हो गई सर, अभिलंब प्रतिक्रिया बल भी समझ आ गया सर, मैंने कहा बहुत बढ़िया। अब क्या बात होगी सर? मैंने कहा बातें बहुत सारी हैं, क्या ढूंढ रहे हो आप? मैंने कहा यार दो एक आध बॉक्स ढूंढ रहा हूं मैं। चलो कोई बात नहीं, बॉक्स को ढूंढने से पहले अपन एक चीज पढ़ेंगे, क्या? Free body diagram. क्या पढ़ेंगे? Free body diagram. Free body diagram. Sir Hindi बताओ ना। मैंने कहा यार हिंदी बड़ी गजब की होगी इसकी। फ्री बॉडी डायग्राम हिंदी करके देखो, देखो फ्री बॉडी डायग्राम।
मुक्त वस्तु चित्र है ना, मुक्त वस्तु रेखीय चित्र, जो भी आप लिखो इसको फ्री बॉडी डायग्राम, एफबीडी के नाम से जाना जाएगा ये एफबीडी। सर आप तो एहसास करा दो होता क्या है, बाकी हम सब देख लेंगे। मैंने कहा फ्री बॉडी डायग्राम की डेफिनेशन कोई पूछेगा नहीं जीवन में, आपसे बनाना आना चाहिए free body diagram. Free body diagram का मतलब है कि अगर ये कोई वस्तु है मेरे हाथ में, इस वस्तु में लगने वाले सभी बलों को अलग-अलग रूप से दर्शाना, यही फ्री बॉडी डायग्राम है। इस वस्तु में लगने वाले सभी बलों को अलग-अलग रूप से प्रदर्शित करना ही फ्री बॉडी डायग्राम है। चलो सर एग्जाम्पल के थ्रू सीखते हैं। मैंने कहा चलो भाई चलो चलो चलो, देखो बेटा, देखो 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 देखो, ये क्या बात है। चलो भाई पहले बड़ा आसान सा डायग्राम के साथ ही अपन सीखते हैं इसको। चलो भाई देखो, हाँ एम द्रव्यमान की एक वस्तु है, इस सतह पे रखी हुई है, फ्री बॉडी डायग्राम बनाओ इसका। तो वस्तु को ले लो भाई, किसको ले लो, वस्तु को। वस्तु को ले लिया सर, अभी बनाया था सर आपने, मैंने कहा हाँ बनाया तो था। वस्तु को ले लिया भाई, वस्तु पर नीचे क्या लग रहा है कि सर एमजी, और यहां पे क्या लग रहा होगा, नॉर्मल, नॉर्मल नीचे वाली सतह पे लग रहा होगा। हाँ सर, आप यहां बनाओ या यहां बनाओ एक ही बात है, पर हम क्या करते हैं यहीं बना देते हैं नॉर्मल। पर हमें मन में इस बात का एहसास है कि नॉर्मल यहां लग रहा है सतह पर, हाँ कि ना, हाँ, पर वस्तु ना चल रही है ना घूम रही है, मतलब जितना नीचे उतना ही ऊपर उसी दिशा में बना दिया। अच्छा सतह के लिए सर मैंने कहा ये और ये आया, बात समझ आई है? अरे वाह, यही फ्री बॉडी डायग्राम है, यही एफबीडी है, फ्री बॉडी डायग्राम। देख लो इस एम द्रव्यमान की वस्तु पे कोई दूसरा बल तो नहीं लग रहा ना? नहीं लग रहा सर, पक्की बात है? हाँ सर। अच्छा और देखो और देखो और देखो यार, अभी खत्म थोड़ी हुआ है। अरे वाह, ये हाँ सर, ये हाँ, और ये हाँ सर, ये ऐसे टच में हो, ठीक है। और मैंने कहा देखो ना, रुको यार, बढ़िया प्यारे प्यारे डायग्राम बनाते हैं आपके लिए यार। ये सतह, ठीक है सर। अच्छा मैंने कहा और बोलो कि सर पेन लेते हैं, ओके। अब देखो सर, अब देखो यहां से एक बल ऐसे लगा दो, एम एफ एफ एफ, ये ए, ये बी और ये सी, ऐसे धक्का दे रहा है। ठीक है, क्वेश्चन क्या बताना है भाई? सर फ्री बॉडी डायग्राम बनाना है। क्या बनाना है? फ्री बॉडी डायग्राम बनाओ भाई, फ्री बॉडी डायग्राम एफबीडी बनाओ। किसका बनाए सर एफबीडी? मैंने कहा तीनों ब्लॉक का एफबीडी बनाओ अलग अलग तरीके से। कि सर देखो ए का बनाते हैं पहले, ए के साथ क्या हो रहा है सर? ए का एमजी नीचे लग रहा होगा, ए और बी के बीच में मैं मान लेता हूं कि सर यहां एन वन लग रहा है, पहली बात। ठीक है, बी और सतह के बीच में प्रतिक्रिया बल एन टू लग रहा है, बी और सी के बीच में प्रतिक्रिया बल एन थ्री लग रहा है। ठीक है बेटा, ओके सर। और यहां पे क्या लग रहा है? एन फोर, ताकि आपको दिमाग में एकदम क्लियर रहे। ओके, अब बनाने लग जाओ भाई। तो देखो सर, इनका लाओ भाई, बनाते हैं। ए को उतारा अपन ने साइड में, ठीक है भाई, आ जा भाई साइड में आ जा कि लाओ भाई, आ गए, बनाओ। कि देखो ए की बात हो रही है तो नीचे तो लग रहा होगा सर एमजी, मैंने कहा बहुत बढ़िया। ऊपर क्या लग रहा होगा सर? ऊपर एन वन। मैंने कहा कुछ और? और कुछ नहीं सर, पक्की बात, सोच लो ए के बारे में हो गया। हाँ सर, बी के बारे में बात करते हैं। किसके बारे में? बी के बारे में। बी, ये रहा बी भाई। ओके ओके, बी, बी के बारे में बात करो भाई। बी पे कौन कौन से बल लग रहे हैं सोचो। सर इधर एक एफ बल लग रहा है। अब किसी बच्चे के दिमाग में अगर ये ख्याल आता है कि सर ये एफ इसके ऊपर क्यों नहीं बना है, मैंने कहा उसमें डायरेक्ट लग रहा है क्या? नहीं लग रहा है, नहीं तो क्यों बनाएंगे भाई, उस पे जो लग रहे हैं वही बनाएंगे। ओके सर समझ आया है। नीचे एम जी, सर आप एम जी एम जी क्यों लिख रहे हो, सबका द्रव्यमान बराबर है। मैंने कहा नहीं है, लिखने में क्या जाता है, अभी कौन सी कैलकुलेशन करा रहे हैं। हाँ सर, बी पे और कोई, मैंने कहा ए और बी के बीच में अभिलंब बल, तो बी की सतह में तो नीचे लग रहा होगा ना वो एन वन, हाँ, और बी और सतह के बीच में ऊपर, हाँ, ये कितना कि सर ये एन टू माना है आपने। और कोई एक और है बी और सी के बीच में एन थ्री, ऐसे जा रहा है ना, हाँ, तो ऐसे धक्का दे रहा होगा, यस सर एन थ्री। देख लो अब बी के बारे में कोई और ख्याल हो आपका तो, और कोई बल बचाओ बी के बारे में तो देख लो यार, मैंने तो बना दिया। हाँ सर बहुत बढ़िया, बहुत सुंदर। अब सी के बारे में बात कर लेते हैं सर। किसके बारे में? सी के बारे में। देखो भाई सी के बारे में बात करो भाई, ये रहा सी, हाँ सर। अब बोलो भाई सी के बारे में क्या कहने, कहने का है अपने को कि सर देखो सी का नीचे लग रहा होगा एम जी, मैंने कहा बहुत बढ़िया।
और इन दोनों के बीच में कितना लग रहा है? एन फोर, मतलब यहां पर बेटा ऊपर ये एन फोर, और कोई कि सर एन थ्री ऐसे। क्या ये एफ यहां लगाएंगे? नहीं। मुझे एक बात बताओ, इस सी को धक्का कौन दे रहा है? सर एन थ्री दे रहा है। इन दोनों के बीच में लगने वाला प्रतिक्रिया बल एफ थोड़ी दे रहा है इसको, एफ तो सिर्फ बी को दे रहा है, तो एन थ्री लगेगा। और कोई बी और ये दोनों कांटेक्ट में नहीं है। और कोई बल दिख रहा है क्या? नहीं दिख रहा सर। क्या आपको फ्री बॉडी डायग्राम बनाना आया है? पक्की बात, सोच लो, सोच लो यार, आया है सर। मैंने कहा एक और, एक और, एक और, एक और, एक और, एक और, एक और यार लाओ ना सर, हम तो उसी के लिए बैठे हैं यहाँ। मैंने कहा बहुत बढ़िया बेटा, ये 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 क्या बात है सर। मैंने कहा आप देखो कुछ और लेकर आते हैं। ये लो भाई गोला, हाँ सर ये लो भाई, कलर हटाए इसका, कुछ अलग करे कलर। ये ये क्या बात है। आप देखो भाई, देखो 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 देखो, एम द्रव्यमान का है भाई ये। हाँ सर, ऐसे दो टेबल के बीच में गोला रखा हुआ है ऐसे, इसका फ्री बॉडी डायग्राम बनाना है बस। क्वेश्चन पूछा ही नहीं मैंने अभी, क्या बनाना है? फ्री बॉडी डायग्राम, ताकि हमें कभी जीवन में तकलीफ ना आए फ्री बॉडी डायग्राम के लिए। बनाओ भाई। सर देखो, मैंने कहा बोलो, एक नॉर्मल यहां लगेगा, हाँ, एक नॉर्मल यहां लगेगा, जहां संपर्क होगा वहां प्रतिक्रिया बल लगेगा, हाँ सर। तो नॉर्मल की दिशा क्या होगी कि लंबवत होती है। अब गोलीय सतह में लंबवत कैसे करेंगे सर? अगर किसी को गोलीय सतह में अभिलंब नहीं आता बनाना तो देखो इस बिंदु पे अभिलंब बनाना है ऐसे, और इसके लंबवत एक रेखा खींच दो स्पर्श रेखा के। इस बिंदु पे बनाना है स्पर्श रेखा और इसके लंबवत एक रेखा खींच दो। इस बिंदु पे बनाना है ऐसे और अब लंबवत रेखा खींच दो। अरे सर सभी रेखाएं कहां से गुजरेंगी? केंद्र से। मैंने कहा जो अभिलंब बनेगा ना गोलीय सतह पर, वो केंद्र से गुजरता हुआ बना दो। अरे वाह सर क्या बात है। अब क्या करें कि देखो सर ऐसे एन वन मान लो, ऐसे एन टू मान लो, और यहां पर एम जी ऐसे लगेगा। मैंने कहा बहुत बढ़िया। और कोई बल लग रहा है गोले पे? नहीं, हो गया, आया है, हाँ सर। अच्छा और देखो, और देखो, और देखो भाई, नत तल की भी बात कर लेते, उस पर भी एफबीडी बनाना सिखा देता हूं यार मैं तुम्हें। लाओ सर, मैंने कहा देखो कभी-कभी ऐसा भी होगा, कभी-कभी ऐसा भी होगा। कैसा? ऐसा सर। लाओ भाई लाओ, साइज एडजस्ट नहीं हो रही इसकी यार, वापस लेते हैं। ठीक है सर, है ना, ऐसा ही बना देता हूँ यार। ओहो सर इसकी भी साइड एडजस्ट नहीं हो रही है। मैंने कहा अब की बार पक्का कर देंगे साइड साइज को एडजस्ट। देखो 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 देखो, ठीक है भाई, लाओ भाई ये है ना यार, ऐसा ही बना है, इसमें कोई बात नहीं है सर। चलो भाई आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ। मैंने कहा ये तो नत्तल है थीटा, यस सर। ये एम द्रव्यमान की वस्तु है, यस सर। सर आप ऐसा करो ना, इसको वैसे ही बना दो पेन से ही। मैंने कहा लो यार पेन से ही बना देते हैं, है ना, अच्छा लगेगा तुम्हें यार, पेन से ही बना देते हैं। थोड़ा सा लंबा जा रहा है ऐसे ही, बिना बेकार सा बन रहा है। ये थीटा, बहुत बढ़िया। अब इस सेम द्रव्यमान का एफबीडी बनाओ। क्या बनाओ? एफबीडी बनाते हैं सर कि देखो अभिलंब बल तो ऐसे लगेगा यार, हाँ, और एक एमजी ऐसे लगेगा। मैंने कहा बहुत बढ़िया। ये कोण थीटा, तो क्या बेटा ये वाला कोण थीटा होगा? सोच लो कि सर कैसे। मैंने कहा देखो ये थीटा, ये 90, हाँ तो ये 90 माइनस थीटा, तो ये टोटल 90 है ना, तो 90 में से ये जाएगा तो कितना, ये भी थीटा। हमेशा याद रखें ये थीटा है तो ये वाला कोण भी कितना, थीटा। हाँ सर, तो एक बात बताओ, आपने जब इसका एफबीडी बनाया, हाँ सर ये एमजी है सर, ये अभिलंब बल है सर, और कोई नहीं है, तो सर ये वाला कोण थीटा है तो इसका घटक कर दो ना सर, एमजी कोस थीटा कि sine theta, sine theta sir, sine theta लंबवत घटक, और इधर एमजी कोस थीटा, आया ही नहीं। देख लो देख लो देख लो। तो अब मैं आपसे फ्री बॉडी डायग्राम के साथ अगर मैं अभिलंब पूछ लूं इस वाले केस में तो कितना आएगा भाई? सर एन किसके बराबर होगा? एम जी कोस थीटा के। एन किसके बराबर होगा? एम जी कोस थीटा के। आया ही नहीं। मतलब आप ये कहना चाहते हो सर क्या कि आप ये कहना चाहते हो सर कि सतह के ये नत तल हैं, सतह के अनुदिश हमेशा एम जी साइन थीटा लगेगा और ये अभिलंब एम जी कोस थीटा लगेगा। याद रख लो तो कोई बुराई नहीं है। क्या आपको एफबीडी बनाना आया है? पक्की बात, सोच लो।
आज अपन ने बहुत प्यारे प्यारे कॉन्सेप्ट सीखे, छोटे छोटे कॉन्सेप्ट। अब आने वाली जितनी भी क्लासें होगी न्यूटन की गति के नियम की, सारी क्लासों में आप तगड़े तगड़े कंसेप्ट के साथ क्वेश्चन सीखने वाले हो। और इस बात का भरोसा रखिए कि अगर अपनी क्लासें आपने बढ़िया से देख ली और फिर आप कहीं का भी कोई भी मटेरियल करते हो, आपसे सारे क्वेश्चन होने लग जाएंगे। और प्रैक्टिस मस्ट है। अगर आप नीट की तैयारी कर रहे हो या किसी भी कंपटीशन एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो फिजिक्स में प्रैक्टिस मस्ट है, प्रैक्टिस करनी ही करनी है। जितनी ज़्यादा हो सके प्रैक्टिस करो। आप जैसे ही चैप्टर पढ़ाया कोई तो आपको क्या करना है, प्रैक्टिस करना है, बस। कॉन्सेप्ट सीखो, प्रैक्टिस करो। और जब भी प्रैक्टिस करने जाओ तो क्या करना है, पहले एक बार नोट्स रिवाइज कर जाओ, शॉर्ट नोट्स बना लो। अगर आपको पूरे नोट्स रिवाइज नहीं करने तो शॉर्ट नोट्स बनाओ और क्वेश्चन लगाओ। आई विश आपने क्लास एंजॉय करी होगी। Thank you.